सिवसुत्रहरुकु दसमुचर्चा लोका नंदम समाधी सुख अर्थात अस्थित्त को आनंद भोगनु समाधी हो युँ समाधी सब्द की हो मक्षे मक्ती निर्वाण कई बल्ले चैतन्ने या इस्षोर भगवान तत्तो सिद्धी या बत हमले जुन सब्द हरुप बनाये का सुआ अध्यात्मिक मारगमा त्यो मानिस्ते ही इस्षोर सम्म को बिक्यास भाईशके पची तो इस्षोर को चेतना को स्थिति के हो बन्य नहीं हो त्यो चेतना को स्थिति मा त्यो समाधी स्थिति मा अस्थित्त को आनंद भोगनु समाधी सुखम तियो समाधी को सुखा मिल चो, तियो मक्षे तु मक्ति को अवस्था मिल चो तियो हे इसलाईने ज्यान प्रापटी भरिन चो तो ज्यान बंगे को इस्थिती उसले अस्थिते को आनन्द लाई भुग चो पस एवडा मात्री सब्द भाय उन चो तैयो शोरूप क़तो छा, आनंद मषय छा, तेहां बग ने की हो आनंद मात्र हो, पुरा जगत आनंदीत छा, हमी भढके को कारण, हमी यो होस गुमाये को कारण, मानिसले पाउन पाने, चेतना नपाये को कारण, हमी आनंदीत छाहिनो, अब अस्तित्तो लाए हमिले हासिल गर्ण को लागी अस्तित्तो को सानो जलक मिल्यो भने पहले हमिले जानकारी हुँचा कि अस्तित्तो भने को किराई छा इसको लागी ध्यान को पर्योग सालामा जानेई पर छा और को कुनेई पने उपाय छाई ध्यान मा गई शक्यों पचि ती अवस्थाको जलक मेल छ तीओ मिलेव भने हामिले एसलाइ इस्वरित गरेर हुन चकि एसलाइ हामिले संग्रह गर्णू परेओ एस माने अभ्यास गर्णू परेओ आइन्टो समाधी को अवस्थालाइ अभ्यास गरे पचि हामि पनी तही मुल की हो मुल कुण रूप मा थे ओ रणामी यो बहिरा युद्ज्य दे ह्ज कहाँ बैठाए तो मुल शूरूप मा ज्ञानु तेसलाइ अस्थित्त भनेंचे तो मुल शूरूप लाए तो Source अभस्थामा थे और यो अभस्थामा आयो ये त्टी जिग्यास भ्याओ वाने म आनि इस ध्यान मा जानो सक्छा, रहस्य मा जानो सक्छा, त्यो मुल सुरूप, त्यो सुन्ने सुरूप, त्यो सुन्ने थियो ब्याप्त भयो अनि कम्पीद भयो अनि यासमा आयो, अब त्यो मुल सुरूप मा जानो कुलागे ध्यान मा जानो कर्छा, ध्यान को सानो जलक, अस तिक तो को जालाक